हेलो दोस्तों, नमस्कार। ramban classes के इस डिजिटल मंच पे आपका स्वागत है और मेरा नाम है बलराम योगी। और जैसा कि आपको पता है, अपन चर्चा किसके बारे में कर रहे हैं, आमेर के कछवाहा राजवंश के बारे में। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना, जो भी इस कंपटीशन लेवल या राजस्थान की कोई सी भी वैकेंसी हो उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो जैसा कि पिछली क्लास में मैंने आपको बताया भी था कि अपन जो ये सवाई जयसिंह द्वितीय है, इसको आमेर का चाणक्य भी कहते हैं और इसके द्वारा जयपुर में जयबाण तोप का भी निर्माण करवाया गया था। तो ये जो आमेर के शासक थे सवाई जयसिंह द्वितीय, मैंने आपको ये भी बताया था कि ये सात मुगल बादशाहों के समकालीन थे और उनके नामों की भी अपन ने चर्चा की थी। तो आज जो सवाई जयसिंह द्वितीय है, जिनके बारे में अपने एग्जाम की दृष्टि से जो भी महत्वपूर्ण बातें बची हुई है उन सभी की अपन आज चर्चा करेंगे। तो अपन चर्चा किसकी कर रहे थे? आमेर के शासक सवाई जयसिंह द्वितीय। आमेर के शासक सवाई जयसिंह द्वितीय के बारे में अपन बात कर रहे थे। तो इनकी वाक पटुता से प्रभावित होकर प्रभावित होकर इनकी वाकपटुता से प्रभावित होकर औरंगजेब ने ने इनके लिए इनके लिए सवाई की उपाधि प्रदान की।
कहने का मतलब ये जो सवाई जयसिंह द्वितीय था ये औरंगजेब की चापलूसी करता था, इससे प्रभावित होकर ये जो औरंगजेब थे, औरंगजेब इनके द्वारा इस सवाई जयसिंह सेकंड को सवाई की उपाधि प्रदान की गई। और बात करें अपन आगे की तो पुर्तगाली विद्वान जेवियर डी सिल्वा इन्हीं के समय समय आया था। यानी जो पुर्तगाली विद्वान था जेवियर डी सिल्वा, वह इन्हीं सवाई जयसिंह द्वितीय के समय आमेर, कहने का मतलब जयपुर में आया था। उसके अलावा इसके द्वारा क्या क्या निर्माण कार्य करवाए गए इनकी भी अपन बात कर लेते हैं। इसके द्वारा जयबाण तोप, जयबाण तोप, उसके अलावा नाहरगढ़ दुर्ग, नाहरगढ़ दुर्ग या इसी को अपन सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं, सिटी पैलेस, चंद्रमहल, उसके अलावा जलमहल तथा गोविंद देवजी के मंदिर का निर्माण करवाया। यानी जयबाण जयबाण तोप, नाहरगढ़ दुर्ग जिसको अपन सुदर्शनगढ़ भी कह सकते हैं, सिटी पैलेस, चंद्रमहल, जलमहल तथा गोविंद देव जी के मंदिर का निर्माण भी इन्हीं सवाई जयसिंह सेकंड के द्वारा करवाया गया था। और ये जो गोविंद देव जी का जो मंदिर है ये गौड़ीय संप्रदाय जो भगवान शिव के भक्त हैं, जिनके चार कहने का मतलब संप्रदाय माने जाते हैं, जैसे वल्लभ संप्रदाय, गौड़ीय संप्रदाय, पाशुपत संप्रदाय, कापालिक कापालिक संप्रदाय। तो ऐसे ये जो गोविंद देव जी का मंदिर है ये गौड़ीय गौड़ीय संप्रदाय का प्रमुख मंदिर है मंदिर है। उसके अलावा बात करें इस गौड़ीय संप्रदाय के अगर प्रवर्तक की बात करें तो प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु। तो गोविंद देव जी का जो ये मंदिर बनवाया गया इनके द्वारा, ये गौड़ीय संप्रदाय का प्रमुख मंदिर है और गौड़ीय संप्रदाय के प्रमुख प्रवर्तक माने जाते हैं चैतन्य महाप्रभु। उसके अलावा बात करें सवाई जयसिंह, यहाँ पे लिखता हूं मैं, इन्हीं के समय यूनानी विद्वान, नाम क्या था? यूक्लिड। यूक्लिड। और यूक्लिड के द्वारा क्या लिखा गया? रेखागणित। मैं क्या बता रहा हूं आपको, सवाई जयसिंह द्वितीय के समय यूनानी विद्वान थे जिनका नाम था यूक्लिड, और यूक्लिड के द्वारा रेखागणित लिखा गया। और इसका हिंदी में अनुवाद किसने किया था? हिंदी अनुवाद, तो इसका हिंदी में अनुवाद किया था जगन्नाथ ने। किसने किया? जगन्नाथ ने। जो दरबारी किसके थे? इस सवाई जयसिंह सेकंड के क्या थे? दरबारी विद्वान। ये इसके दरबारी विद्वान थे। उसके अलावा ये जो सवाई जयसिंह द्वितीय थे, इनके द्वारा ग्रहों पर जयसिंह कारिका, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूं, इसके द्वारा द्वारा ग्रहों पर जयसिंह कारिका तथा ज्योतिष पर जीज मोहम्मद शाही जीज मोहम्मद शाही ग्रंथ लिखे गए, जिनका प्रकाशन सत्रह सौ तैंतीस को हुआ था। तो यह सवाई जयसिंह द्वितीय के बारे में कुछ बची हुई जानकारी थी। एक बार फिर अपन चर्चा करते हैं। सवाई जयसिंह सेकंड, इनकी वाक पटुता से प्रभावित होकर औरंगजेब के द्वारा इनको सवाई की उपाधि प्रदान की जाती है। उसके अलावा पुर्तगाली विद्वान जेवियर डिसिल्वा इन्हीं के समय में आया था और इसके द्वारा जयबान तोप, नाहरगढ़ दुर्ग जिसको सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं, सिटी पैलेस, चंद्रमहल, जलमहल तथा गोविंद देव जी के मंदिर का निर्माण करवाया जाता है। और ये जो गोविंद देव जी का मंदिर है ये गौड़ीय संप्रदाय का प्रमुख मंदिर है और इसके प्रवर्तक चैतन्य महाप्रभु माने जाते हैं। उसके अलावा इन्हीं के समय में एक यूनानी विद्वान आए और यूनानी विद्वान के द्वारा रेखा गणित लिखा गया और इस रेखा गणित का हिंदी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? तो आप बताओगे सर जगन्नाथ के द्वारा इसका हिंदी में अनुवाद किया गया था। और ये जगन्नाथ किसके दरबारी विद्वान थे? तो आप बताओगे सवाई जयसिंह सेकंड के ये दरबारी विद्वान थे। उसके अलावा इसके द्वारा, इस सवाई जयसिंह सेकंड के द्वारा, कहने का मतलब इसको ग्रहों और ज्योतिष के बारे में अच्छे मतलब अच्छी जानकारी थी। और यह क्वेश्चन परीक्षा में पूछा भी जा चुका है कि ग्रहों तथा ज्योतिष के अच्छे जानकार सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी, तो उसमें जो आंसर था वो जीज मोहम्मद शाही यह पुस्तक थी। तो यह पुस्तक सत्रह सौ तैंतीस को प्रकाशित भी होती है। तो इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ यह भी आप लिख सकते हो। प्रकाशन प्रकाशन हुआ था इसका सत्रह सौ तैंतीस चौंतीस में। वैसे अगर करेक्ट डेट पूछी जाए तो करेक्ट सन है इसका सत्रह सौ तैंतीस, लेकिन कभी कभार ऐसे ऐसे भी पूछी जा सकती है कि इसका प्रकाशन सत्रह सौ तैंतीस चौंतीस या पैंतीस छत्तीस, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या माना क्या माना जाएगा, सत्रह सौ तैंतीस चौंतीस में इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ था। तो आप इसको नोट आउट कर सकते हो। इसके बाद में अब अपन आमेर के जो अगले शासक है उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं और आमेर के अगले शासक बनेंगे ईश्वरी सिंह।
इन ईश्वरी सिंह के द्वारा आमेर में क्या क्या करवाया गया, इन बातों की अपन चर्चा करेंगे। तो ये जो ईश्वरी सिंह थे जिनको अब अपन पढ़ने वाले हैं, इनको जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली शासक माना गया है। अब क्यों माना गया है इसकी चर्चा अब अपन करने वाले हैं। तो अगले आमेर के जो शासक थे उनका नाम था क्या? ईश्वरी सिंह। ईश्वरी सिंह। तो इनको जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली राजा माना गया है। तो ईश्वरी सिंह और आपको पता होगा एक थे माधो सिंह फर्स्ट, इन दोनों के बीच में उत्तराधिकार का संघर्ष होता है। और उत्तराधिकार के संघर्ष का जो पहला युद्ध है वो सत्रह सौ सैंतालीस को होता है, टोंक या फिर जिसको अपन राजमहल का युद्ध भी कहते हैं। तो इस समय आमेर के शासक कौन थे? ईश्वरी सिंह। तो युद्ध कौन सा हुआ? राजमहल, राजमहल यानी टोंक का युद्ध ये इन्हीं के समय में हुआ था। और उत्तराधिकार कहने का मतलब एक तरफ माधो सिंह रहेंगे, इसमें माधो सिंह फर्स्ट, तो माधो सिंह फर्स्ट भी राजा बनना चाहते थे और इधर ईश्वरी सिंह भी शासक बनना चाहते थे। इसी कारण इन दोनों के मध्य में ये राजमहल यानी टोंक का युद्ध हुआ। और ये युद्ध हुआ कब था तो आप बताओगे सत्रह सौ सैतालीस ईस्वी को। एक तरफ ईश्वरी सिंह और दूसरी तरफ माधो सिंह, माधो सिंह प्रथम। एक तरफ ईश्वरी सिंह और दूसरी तरफ माधो सिंह फर्स्ट, इन दोनों के बीच में युद्ध कौन सा हुआ? राजमहल यानी टोंक का युद्ध जो हुआ सत्रह सौ सैंतालीस को था। एक तरफ ईश्वरी सिंह और दूसरी तरफ माधो सिंह, और दोनों के बीच में क्या हुआ? युद्ध हुआ। और युद्ध में जीत किसको मिली? ईश्वरी सिंह इस युद्ध में विजयी रहे और इस माधो सिंह फर्स्ट को इसमें हार का सामना करना पड़ा था। हार का सामना किसको करना पड़ा? माधो सिंह फर्स्ट को इस राजमहल वाले युद्ध में हार का सामना करना पड़ा था। तो जब ये ईश्वरी सिंह विजयी रहते हैं तो इस विजय के उपलक्ष्य में इस विजय के उपलक्ष्य में इस विजय के उपलक्ष्य में जयपुर के त्रिपोलिया जयपुर के त्रिपोलिया बाजार में सात मंजिला मंजिला सरगासूली या जिसको अपन इसरलोट भी कहते हैं का निर्माण करवाया जाता है। कहने का मतलब जब ये ईश्वरी सिंह इस राजमहल के युद्ध में विजयी रहता है तो इस विजय की याद में जयपुर के त्रिकोल त्रिपोलिया बाजार में सात मंजिला सरगासूली जिसको इसरलोट भी कहते हैं का निर्माण इस ईश्वरी सिंह के द्वारा करवाया जाता है। फिर दूसरा युद्ध होता है। फिर कौन सा युद्ध होता है? दूसरा युद्ध। और एक तरफ वही कौन? ईश्वरी सिंह, और दूसरी तरफ कौन? माधो सिंह फर्स्ट प्रथम। एक तरफ वही ईश्वरी सिंह और दूसरी तरफ माधो सिंह फर्स्ट। और युद्ध कौन सा हुआ? बगरू का युद्ध। और ये बगरू कहाँ पे पड़ता है? जयपुर में। और हुआ कब? सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में। लेकिन इस माधो सिंह को इस बात का पता था कि अपन इस युद्ध में भी पराजित हो सकते हैं, तो इस माधो सिंह फर्स्ट के द्वारा किसको अपने साथ मिला लिया जाता है? मराठा शक्ति को, मतलब मराठों को अपने साथ मिला लिया जाता है। किसके द्वारा? इस माधो सिंह फर्स्ट के द्वारा। और फिर इन दोनों शासकों के मध्य में यह युद्ध होता है। इन दोनों शासकों के मध्य में यह युद्ध होता है और इस युद्ध में हार का सामना करना पड़ता है किसको? ईश्वरी सिंह को। इस युद्ध में ईश्वरी सिंह को हार मिलती है और ये माधो सिंह फर्स्ट इसमें विजयी रहते हैं।
ये इसमें विजयी रहते हैं। जब माधो सिंह फर्स्ट इस युद्ध में जीत जाते हैं, कहने का मतलब इनको विजयश्री मिली, तो युद्ध में जो नुकसान हुआ था उस नुकसान को लेने के लिए, कहने का मतलब युद्ध में जो नुकसान हुआ उस नुकसान के हर्जाने को वसूलने के लिए इस ईश्वरी सिंह के ऊपर दबाव डाला गया। और ये ईश्वरी सिंह जो इसने ये सरगासूली या ईसरलोट बनवाया था, इसी ईसरलोट से कूदकर ये ईश्वरी सिंह आत्महत्या कर लेता है। इसी कारण जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली राजा किसे माना गया है? ईश्वरी सिंह को। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली शाली शासक था। यह कारण था जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली शासक किसको माना गया? ईश्वरी सिंह को। क्योंकि जब युद्ध हर्जाने को लेकर इसके ऊपर दबाव डाला गया तो इसने जिस चीज का निर्माण करवाया था, जिस ईसरलोट का निर्माण करवाया, उसी ईसरलोट से कूदकर यह आत्महत्या कर लेता है। कौन? ईश्वरी सिंह। इसी कारण जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली राजा ईश्वरी सिंह को माना गया है। तो दोनों के बीच में उत्तराधिकार संघर्ष को लेकर राजमहल का युद्ध हुआ सत्रह सौ सैंतालीस को। एक तरफ माधो सिंह फर्स्ट और दूसरी तरफ ईश्वरी सिंह, और ईश्वरी सिंह इस युद्ध में विजयी रहते हैं। और विजय की याद में जयपुर के त्रिपोलिया बाजार में सात मंजिला सरगासूली या ईसरलोट का निर्माण भी इन्हीं ईश्वरी सिंह के द्वारा करवाया जाता है। फिर दूसरा युद्ध होता है बगरू का युद्ध सत्रह सौ अड़तालीस में। एक तरफ माधो सिंह फर्स्ट और दूसरी तरफ ईश्वरी सिंह, और इसमें इस युद्ध में मराठा शक्ति को अपने साथ में लिया जाता है माधो सिंह फर्स्ट के द्वारा, और दोनों के बीच में ये युद्ध होता है और युद्ध में ईश्वरी सिंह पराजित हो जाते हैं। और फिर जो जो युद्ध में नुकसान हुआ था तो उस नुकसान के हर्जाने को वसूलने के लिए इस ईश्वरी सिंह के ऊपर दबाव डाला गया और ईश्वरी सिंह यह जो सात मंजिला सरगासूली या ईसरलोट था इससे कूदकर आत्महत्या कर लेता है। इसी कारण जयपुर के इतिहास का सबसे दुर्भाग्यशाली राजा इसी ईश्वरी सिंह को माना गया है।
तो अपनी जो अगली क्लास होगी वो माधो सिंह फर्स्ट के बारे में लेंगे अपन, कि किस प्रकार इसके द्वारा जो आ, सील की डूंगरी के जो महल है उनका निर्माण करवाया गया, किस प्रकार इसको इसके द्वारा मा, सवाई माधोपुर शहर बसाया गया और कोटा के शासक के साथ भी इनके द्वारा युद्ध किया गया था। लेकिन इन सब बातों की चर्चा करेंगे अपन अगली क्लास में। आज की क्लास और अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।